आज कालू कौवा और चंदा कवी दोनों बहुत खुश होते हैं, क्योंकि चंदा कवी आज दो अंडे देती है। कालू कौवा तो बहुत खुश होता है। उसी टाइम वहाँ पर tuni chidiya आ जाती है। tuni chidiya को देखकर कालू कौवा कहता है, अच्छा हुआ tuni chidiya तुम आ गई, ये देखो तो सही, आज चंदा कवि ने दो अंडे दिए हैं। आज मैं बहुत खुश हूँ, मेरी भी औलाद होगी। देख लो चंदा कवि, मुझे इनमें से बेटे ही चाहिए। मेरे बेटे होंगे तो मैं उनको चोरियां करना सिखाऊंगा, चोरियां करके फिर वो मेरे लिए भोजन लाया करेंगे। मुबारक हो आप दोनों को, अंडों की तो मुझे भी बहुत खुशी हुई है, लेकिन ये बात क्या कर रहे हैं आप कि इन अंडों में से बेटे ही होने चाहिए, बेटियाँ तो अल्लाह ताला की रहमत होती हैं। कालू भैया, हमें ऐसा नहीं सोचना चाहिए। तो कालू कौवा कहता है, अरे बस करो टूनी, तुम तो जहाँ देखती हो लेक्चर देना शुरू कर देती हो। यार बार बार मूड नहीं होता लेक्चर सुनने का मेरा, मैंने कह दिया तो कह दिया, मुझे बेटियां बिल्कुल पसंद नहीं, मुझे तो बेटे ही चाहिए। यूं ही कई दिन गुजर जाते हैं। चंदा कवि की अंडों से दो बेटियां होती हैं। जब कालू कौवा इन दोनों को देखता है तो वो गुस्से से पागल हो जाता है। वो चंदा कवि को कहता है, जिसका डर था वही हुआ ना, लाद दिया ना तुमने दो मुसीबतों को मेरे सर पर, इससे अच्छा हमारी औलाद ही ना होती। मैं तुमसे कह देता हूँ, मैं इनकी परवरिश नहीं कर सकता, तुम जानो और तुम्हारी ये बेटियां जाने, मैं अब यहाँ नहीं रहूंगा। नहीं कालू, ऐसा मत कहो, तुम्हें इन बेटियों के लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैं इनकी परवरिश खुद करूंगी, इनका भोजन भी खुद लाऊंगी, तुम्हें किसी किस्म की कोई तकलीफ नहीं होगी, तुम बस हमें छोड़ के मत जाओ। तो कालू कौवा कहता है, अरे ना ना चंदा कवि, मैं जब जब इन दोनों मनहूसों को देखूंगा मुझे गुस्सा ही आएगा, तो मैं यहाँ से जा रहा हूँ, मुझे रोकने की कोशिश मत करो तुम। यूँ कालू कौवा चंदा कवि और अपनी दोनों बेटियों को छोड़कर चला जाता है। यूं ही कई दिन गुजर जाते हैं। एक दिन कालू कौवे की मुलाकात मीना कवि से होती है। मीना कवि को देखते ही वो अपना दिल हार बैठता है और उससे दोस्ती कर लेता है। अब मीना कवि के साथ वो रोज़ अपना वक्त गुजारा करता था, उसे तरह तरह के गिफ्ट दिया करता था। मीना कवि भी कालू कौवे से खूब फरमाइशें किया करती थी। कालू कौवा मीना कवि की हर फरमाइश पूरी किया करता था। यूं कालू कौवा अपना सब कुछ मीना कवि पे लुटा देता है और अब उसके पास कुछ भी नहीं रहता। कालू कौवा मीना कवि से कहता है, मीना, हम दोनों एक दूसरे को बहुत अरसे से जानते हैं, हम रोज़ मिलते हैं और खूब बातें करते हैं। अब तो तुम भी मुझे अच्छी तरह से जान गई हो, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, अब हमें शादी कर लेनी चाहिए। <laughs> कालू कौवे, तुम क्या समझते हो कि मैं तुम जैसे कंगले से शादी करूंगी? तुम्हारे पास तो जो कुछ था तुमने मुझ पर लुटा दिया, अब तुम्हारे पास मुझे देने के लिए कुछ भी नहीं है, तो मैं भला तुमसे शादी क्यों करूं? ये लो अपने फूल, इनको लेकर चले जाओ यहाँ से और आइंदा मुझे कभी नजर मत आना, मैं तुम्हें अब देखना भी नहीं चाहती हूँ। ये तुम क्या कह रही हो मीना कवि, मैंने अपना सब कुछ तुम पर लुटा दिया, अपनी बीवी बच्चों को भी कुछ ना दिया, और अब तुम मुझसे शादी करने से इनकार कर रही हो। तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती हो?
जाओ कालू कवि यहाँ से, तुम अपनी बीवी और अपनी बच्चियों के बिना हो सके तो आखिर तुम मेरे क्या होगे? ये कहकर चंदा कवि वहाँ से चली जाती है। ये मैंने क्या किया, अपना सब कुछ उस मीना कवि पे लुटा दिया। मैंने अपनी बच्चियों और चंदा कवि के लिए भी कुछ ना रखा और अपने लिए भी कुछ ना रखा। मैंने तो सब कुछ उस पर लुटा दिया और वो भी धोखेबाज निकली। मेरे साथ ऐसा ही होना चाहिए था। मैंने अपनी बच्चियों को कबूल नहीं किया और चंदा कवि को भी धोखा दिया। अब मैं किस मुंह से वापस घर जाऊंगा?
कल ही ईंटें ले आऊँगा।
फिर अगले दिन गोपी अपने घर के लिए ईंटें खरीद कर ले आता है और वो घर आकर टूनी से कहता है,
टूनी, मैं अपना घर बनाने के लिए सारी ईंटें खरीद लाया हूँ। तुम परेशान बिल्कुल मत होना, मैं कल ही अपना घर शुरू कर दूंगा।
टूनी कहती है,
ये आपने बहुत अच्छा किया कि आप ईंटें ले आए, अब कल ही हमारा घर बना लेना।
टूनी और गोपी की सब बातें कौवा ऊपर बैठा सुन रहा होता है और वो घर जाकर कवि को टोनी चिड़िया और गोपी की सारी बात बताता है। तो कवि कहती है,
देखें जी, मुझे तो tuni chidiya बहुत बुरी लगती है, उसका घर नहीं बनना चाहिए। अगर उसका घर बन गया तो मैं आपको छोड़कर अपनी माँ के घर चली जाऊंगी। कुछ भी करें लेकिन उसका घर ना बने। अरे मेरी चंदा, तुम फिक्र क्यों करती हो? मेरे जहन में एक ऐसी तरकीब है कि मैं देखता हूँ कि वो अपना घर कैसे बनाता है। मैं रात को ही उसकी सारी ईंटें उठा लाऊंगा और नदी में गिरा दूंगा। अरे ये तो बहुत अच्छी तरकीब है, मैं भी आपकी मदद करूंगी और सारी ईंटें हम नदी में गिरा देंगे।
अगली रात जब टूनी और गोपी सो रहे होते हैं तो कौवा आकर उनकी सारी ईंटें उठाकर ले जाता है और नदी में फेंक देता है।
अरे अरे कितना वजनी है ये ईंटें। अरे चंदा, देखो तो तुम्हारे लिए मुझे क्या क्या करना पड़ रहा है। अरे हाय।
अगले दिन जब गोपी को कहीं पर भी ईंटें नजर नहीं आती तो वो टूनी से आकर कहता है,
टूनी, हमारी ईंटें किसी ने ले ली हैं। बारिश का भी मौसम है, हमें जल्दी चलकर अपनी ईंटें ढूंढनी चाहिए।
फिर वो दोनों अपनी ईंटें ढूंढने निकल पड़ते हैं और वो देखते हैं कि उनकी तो ईंटें नदी में गिरी हुई हैं। सब ईंटें खराब हो चुकी होती हैं। टूनी कहती है,
ये हमारे साथ किसने कर दिया? हमारी तो किसी से कोई दुश्मनी नहीं है। अब हमारा घर कैसे बनेगा? बरसात भी होने वाली है। या अल्लाह, अब हम कहाँ बना लेंगे?
चुप हो जाओ टूनी, अल्लाह कोई ना कोई रास्ता निकाल लेगा, कोई ना कोई हल निकल ही आएगा। बस अब चुप कर जाओ, बस कर जाओ, मत इतना रो टूनी, चुप कर जाओ।
फिर अगले दिन बरसात शुरू हो ही जाती है। इतनी तेज़ बारिश होती है कि उनका घोंसला भी टूटकर नीचे बिखर जाता है। फिर वो दोनों बारिश से बचने के लिए इधर उधर फिरते हैं कि कहीं उन्हें कोई जगह मिल जाए और आखिर उन्हें जगह मिल ही जाती है। दूसरी तरफ चंदा कवि कौवे से कहती है,
आज तो बहुत मज़ा आ रहा होगा टूनी को। मुझे तो ये सोच सोच कर ही खुशी हो रही है कि वो कैसे बारिश में भीग रही होगी।
अभी कवि ये बातें कर ही रही होती है कि एकदम से उनका घर हिलने लगता है।
अरे अरे ये क्या हो रहा है? देखो तो सही कवि, आ आ आ, ये क्या हो गया कौवे? ये तो पूरा दरख्त ही टूट गया। हमारा तो इतना मजबूत घर था, वो भी टूट गया। अब इतनी बारिश में मुझे तो बहुत सर्दी लग रही है, मैं कैसे ये रात गुजारूंगी?
तो इससे हमें ये सबक मिलता है कि हमें किसी के साथ बुरा नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमारे साथ खुद भी बुरा हो सकता है। अल्लाह हाफिज़।